Hey foodies, welcome to cooking with love. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Mango Shrikhand और काजू द्राक्ष Shrikhand. आज के इस वीडियो में मैं आपको 15 से 20 मिनट में बिल्कुल मार्केट जैसा Shrikhand आप घर पे कैसे बना सकते हो, ये टिप्स भी देने वाली हूँ। सबसे पहले वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें CookingWithLove को और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर एक रेसिपी की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैं Shrikhand बनाने के लिए बहुत सारी हेल्पफुल टिप्स आपके लिए लेकर आई हूँ। गर्मियों में ये Shrikhand आप ज़रूर बनाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे तीन कप थिक दही लिया है। खट्टा दही बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। अभी हमें क्या करना है कि एक छन्नी के अंदर एक कॉटन का कपड़ा डाल के इसके अंदर मैंने यहाँ पे तीन कप दही डाल दिया है। दही का पानी निकाल लेना है। अगर आपको 15 से 20 मिनट के अंदर Shrikhand बनाना है तो ये स्टेप आप ध्यान से देखिए, ये प्रोसेस बिल्कुल भी छूटनी नहीं चाहिए। दही का पानी हमें अच्छे से निकाल लेना है। मैंने यहाँ हाथों की मदद से सारा पानी निकाल लिया है। अभी हमें दही का जो पानी निकला है इसे अलग कर देंगे और इसी बाउल में हमें दही के ऊपर एक भारी बर्तन रख के 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज में रख देना है। फ्रीज में रखने से दही खट्टा नहीं होगा। 15 से 20 मिनट के बाद मैंने यहाँ पे एक बाउल में दही को निकाल लिया है। तो आप देख सकते हो कि ये हमारा चक्का रेडी हो चुका है। Shrikhand बनाने के लिए हमें बिल्कुल थिक वाला दही चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन छोटी चम्मच चीनी का पाउडर, एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर और एक से दो चम्मच बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पे दो चम्मच जितनी ड्राई किशमिश को मैंने 10 मिनट के लिए पानी में भिगो के रखा था। 10 मिनट के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे, हल्के हाथ से मिला लेंगे। तो ये हमारा काजू द्राक्ष और इलायची फ्लेवर का Shrikhand बनके तैयार है। तो आप देख सकते हो कि 15 मिनट ही रखा था, फिर भी बिल्कुल थिक बना है। ऊपर से दो छोटी चम्मच चीनी का पाउडर डाल के अच्छे से विस्क कर लिया है। अगर आपने दही से पानी निकालने वाली प्रोसेस को अच्छे से नहीं किया है तो आपका Shrikhand बिल्कुल लिक्विडी टाइप बनेगा, जो कि खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ पे मैंने एक सर्विंग ग्लास लेके इसके अंदर काजू द्राक्ष Shrikhand को डाल दिया है। अभी हम Mango Shrikhand बनाएंगे, तो इसके लिए मैंने एक मैंगो की प्यूरी बना ली है। बाउल में जो बचा हुआ Shrikhand है इसके अंदर मैंने यहाँ पे एक मैंगो की प्यूरी डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। याद रखिए आपको बहुत ही मीठा वाला आम लेना है ताकि कलर भी अच्छा आए।
अभी हम इसको भी एक सर्विंग ग्लास में निकाल लेंगे। तो अभी हम दोनों Shrikhand को सर्व करेंगे। Mango Shrikhand को हम डेकोरेट करेंगे मैंगो प्यूरी से, ड्राई फ्रूट से और छोटे-छोटे कटे हुए मैंगो के पीसीस से। काजू द्राक्ष Shrikhand को हम डेकोरेट करेंगे थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट और इलायची पाउडर से। तो आप देख सकते हो कि मैंने दोनों फ्लेवर के Shrikhand को पाँच से दस मिनट के अंदर ही मैंने बना के तैयार कर दिया है। मार्केट जैसा Shrikhand आप घर पे बहुत ही आसानी से और झटपट बना सकते हो। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आप अपने घरों में इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद आप कभी भी बाहर से Shrikhand नहीं लाओगे। रेसिपी पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।